दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कि हमारी टीवी एक्ट्रेस अपने दमदार अभिनय के साथ साथ अपने मॉडर्न अंदाज के लिए भी सुर्खियों में बनी रहती हैं। अब जब वे खुद को इतना मॉडर्न बना कर रखती हैं तो वे मॉडर्न होने के नाते अपना हमसफ़र भी खुद ही चुनती हैं और माता-पिता के खिलाफ जाकर उनसे लव मैरिज कर बैठती हैं। लेकिन टीवी इंडस्ट्री में कई सारी ऐसी एक्ट्रेस भी मौजूद हैं जो आज के दौर की मॉडर्न लड़की होने के बावजूद लव मैरिज का रास्ता छोड़ अरेंज मैरिज का रास्ता चुना करती हैं। उन्होंने अपने माता-पिता का दिल दुखाकर अपनी पसंद से शादी नहीं की, बल्कि अपने माता-पिता की पसंद के अनजान लड़के के साथ अरेंज मैरिज की है। पर आज वे सभी अरेंज मैरिज कर अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में काफ़ी खुश भी हैं। आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको टीवी की उन्हीं अभिनेत्रियों से रूबरू कराने वाले हैं जिन्होंने मॉडर्न होने के बावजूद अरेंज मैरिज की है। तो आइए जानते हैं कौन सी है वह अभिनेत्रियां। नंबर वन, दृष्टि धामी। इस लिस्ट में सबसे पहले मधुबाला शो से फेमस हुई अभिनेत्री दृष्टि धामी का नाम शुमार है। यूं तो बताया जाता है इनका अफेयर अभिनेता सिद्धार्थ शुक्ला से चला था, पर इन्होंने उनको अपना लाइफ पार्टनर ना बनाते हुए अपने माता-पिता द्वारा पसंद किए गए लड़के नीरज खेमका के साथ 2015 में घर बसाया, जो कि एक बिजनेसमैन है। हालांकि एक अरेंज मैरिज होने के बावजूद भी दोनों के प्रति एक दूसरे के दिल में काफ़ी इज्जत और बेशुमार प्यार है। इनकी जोड़ी को देखकर कोई ये नहीं कह सकता है कि रियल में इनकी अरेंज मैरिज हुई है। Number two, Kritika Sengar. Popular TV show Kasam Se से लोकप्रिय हुई एक्ट्रेस कृतिका सेंगर आज के दौर की लड़की है और काफ़ी मॉडर्न है, पर फिर भी इन्होंने फिल्म चेन्नई एक्सप्रेस के थंगाबली यानी निकेतन धीर से साल 2014 में शादी की है और दोनों की यह शादी एक अरेंज मैरिज है। निकेतन के पिता पंकज धीर ने कृतिका को अपने बेटे की वाइफ और अपने घर की बहू के रूप में पसंद किया था, जिसके बाद दोनों ने अपने माता-पिता के फैसले का सम्मान करते हुए एक दूसरे से शादी की थी और वर्तमान में इनकी शादी को पूरे छः साल हो गए हैं। पर आज दोनों में इतना प्यार है कि इन्हें देखकर लगता है कि नहीं कि दोनों की अरेंज मैरिज हुई है। दोनों ही एक दूसरे का खूब ख्याल रखते हैं और इसी प्यार भरे रिश्ते के साथ यह अरेंज मैरिज कर आज काफ़ी खुश है। Number three, Paridhi Sharma. TV की जोधा के रूप में मशहूर अभिनेत्री परिधि शर्मा भी उन अभिनेत्रियों में से एक हैं जिन्होंने अपने पेरेंट्स के द्वारा पसंद किए गए लड़के तन्मय सक्सेना से अरेंज मैरिज की थी। साल 2009 में वर्तमान में दोनों की शादी को पूरे 10 साल हो गए हैं और आज दोनों का एक बेटा भी है। इन बातों से ही पता चलता है कि परिधि अरेंज मैरिज कर कितनी खुश है। तन्मय इनसे बहुत प्यार करते हैं, साथ ही इनकी काफ़ी केयर भी करते हैं। अब अरेंज मैरिज कर इन्हें इतना अच्छा हस्बैंड मिला है तो ये खुश तो रहेंगी ही ना। भगवान करे कि दोनों ऐसे ही हमेशा साथ रहे। Number four, Shefali Sharma.
जैसा कि आप सभी जानते हैं कि टीवी अभिनेत्री शेफाली शर्मा कितनी मॉडर्न है, ये बात इनकी ड्रेसिंग से साफ पता चलती है। इसी के साथ ही इनकी सोच भी काफ़ी मॉडर्न है, पर इतनी मॉडर्न होने के बावजूद इस एक्ट्रेस में अरेंज मैरिज को चुना है। इन्होंने अपने माता-पिता की पसंद द्वारा किए गए लड़के वरुण सेठी से साल 2014 में शादी की है, जो कि पेशे से एक बिजनेसमैन है। इनके साथ आज इनकी अरेंज मैरिज की पूरी छः साल हो गए हैं, पर आज भी दोनों एक साथ एक खुशहाल जिंदगी बिता रहे हैं। शादी से पहले एक दूसरे को बिल्कुल भी ना जानने वाले ये दो अजनबी आज एक दूसरे के बारे में सब कुछ जानते हैं और एक दूसरे के बिना रह नहीं सकते हैं। Number five, Narayani Shastri. TV की पॉपुलर एक्ट्रेस नारायणी शास्त्री भी उन्हीं एक्ट्रेस में से हैं जिन्होंने मॉडर्न होने के बावजूद अरेंज मैरिज की है। इन्होंने अमेरिका के रहने वाले स्टीवन ग्रेवर से साल 2015 में शादी की है, जिन्हें इनके पिता ने इनके लिए पसंद किया था। ये पेशे से एक बिजनेसमैन है जिनका लंदन में काफ़ी बड़ा बिजनेस है, पर शादी के बाद से ही वे अपनी पत्नी के साथ इंडिया में ही रह रहे हैं। इससे तो साफ पता चलता है कि इन्होंने अपने पिता के पसंद किए गए लड़के से शादी की है। बिल्कुल सही किया, एक तो वे पैसे वाले हैं, साथ ही इन्हें इतना प्यार भी करते हैं। तो दोस्तों, इनमें से आपको कौन सी एक्ट्रेस की जोड़ी उनके पति के साथ अच्छी लगी, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही टीवी इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।